Hi everyone, इस सीरीज का नाम है comment quest इसमें हम एक एक comment को choose करेंगे और उसकी decoding करने की कोशिश करेंगे उसको explain करने कोशिश करेंगे, perspective जाने की कोशिश करेंगे से कमेंट किया है और अगर कमेंट अच्छे आते हैं तो उसके ऊपर हैं पूरी पूरी वीडियो में डेडिकेट करूँगा आज की वीडियो का कमेंट है एक बच्चे का जिसने फामडी के बारे में आपकी कुछ लिखा है काफी टाइम से मेरे पास चैनल पर कमेंटस आ रहे से काफ़ तारे बच्चों के फार्फदी से कि फार्मडी के बाद को सी जौब्स एविलेबल हैं और बच्चे कंफ्यूज हैं कि स्यब्स इसे को लेकर है आब coração कमेंट को डीकोर करने कोशिश करेंगे तक और तो से पहले आप कमेंट को कि वो क्या करता है इस कमेंट में लिखा हुआ है भाई मत करना महाफ़ाल्तू कोर्स है फार्मा बोलने में अच्छा लगता है बी फार्म एम फार्म फार्म दी इंडिया में कोई regulation नहीं है दो साल वाले को भी same license और छे साल वाले को भी same license D-Petypantsive is equal to same license बी फार्म is equal to same license फार्म डी इस इकल सेम लाइसेंस दो साल और छे साल में कोई फरक नहीं है PCI के अकोर्डिंग इंडिया में अन्पड जाहिल मेडिकल चला रहे हैं लाइसेंस रेंट पर मिल जाता है इसली दो से तीन हजार में फार्मसिश्ट अपना इमान बेच देते हैं फार्मसिश्ट का सेल्फ टिंठावन है बीस भी नहीं मिल पा रही है मुझे क्योंकि लाइसेंस रेंट पर मिल जाता है रेगुलर फार्मसिस्ट को कोई नहीं रखना चाहता आज के टाइम फार्मसिस्ट बिजनस ओर्येंटिड कोर्स है इसलिए डीफार्म इनफ है मार्केटिंग में बीए बीकॉम बीएसे वाले हैं भरे पड़े हैं मैनुफेक्टिरिंग में बीएसे एमसे का बोल बाला है इवन आई टी वाला भी आज के टाइम फार्मा मशीन ओपरेट करता और कोई फाइदा नहीं है गवर्मेंट की तरफ से भी कोई रेगुलेशन नहीं है फाम डी को लेकर यूट्यूब पर सर्च कर लेना फाम डी वेबसाइट के नाम दिये हैं फार्मसिस्ट जोब सर्च कर लेना 10,000 सेलरी यही दिखाएगा यही ओकात है फार्मसिस्ट की इं इसने बोला है सेम लाइसेंस होता है डी फाम के लिए बी फाम के लिए और फाम डी के लिए बात सही है लेकिन इसका प्रस्पेक्टिव अलग है लिमिटेड बात है हर केस के अंदर ऐसा नहीं होता अगर आप बिजनस कर रहे हो तो माहिने रखता है कि डी फाम वाला भी बि कि होंगी जो लिमिटीड सेक्टर के अंदर जोब्स होती है लो लेवल की जोब्स होती है वही डीप फार्म को मिलती है तो ऐसा नहीं है कि अगर आपने दो सल का कॉर्स कर और आप कंपेर करोगे उसे 6 साल की डीगरी के साथ यह बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है जिन बच्च चेंज हो जाता है तो इस पॉइंट को मैं हенडर परसेंट ट्रू नहीं कहूंगा उसके बाद हम बात करते हैं इस के बारे में सेकंड पॉइंट है लाइसेंस ओनरेंट अब इस इस पोपर मैंने काफी सारी वीडियो में बात करी है और यह काफी इंपोर्टेंट इस उए अ कि या फिर छे साल पढ़ाई करके हम एक license obtain करते हैं और उस license को हम सिरफ दो से तीन हजार रुपे के लिए rent पर दे देते हैं और हमारी जो पूरी education है वो उस चीज के उपर ही depend करती है अगर वो license पकड़ा जाता है तो हमारी जो degree है हम खूद operate नहीं कर सकते किसी store को और यह करना होगा कि अगर हमें अपने profession को राइज करवाना है अपनी country के अंदर इंडिया में तो हमें इस चीज को बंद करना होगा rent पे license नहीं देने होंगे जिससे हमारी जो फार्मसिट्स की जो value है वो increase होगी इंडिया के अंदर थर्ड पॉइंट इसके बार मैं बात करना चाह का experience है उसके बाद आपकी salary 18,000 पर है यह एक serious problem है और यहां पर यह फार्मसिट्स टक हो चुके हैं काफी सारे फार्मसिट्स हैं जो starting के एक या दो साल के experience के बाद 25-30,000 रुपे पर मत पर आ जाते हैं और अगर आपने M firm करी है और आप clinical settings के अंदर काम कर रहे हो काफिए मैं हमने खुद देखा कि salary 70,000 से लेकर 80,000 पर मन तक हो जाती है लेकिन जिसने यह comment कर रहा है मैं उसकी बाद को भी यहां पर आगे रखता हूं काफी सारे फार्मसिट्स हैं इंडिया के अंदर जो depressed है stress है अपने काम को लेकर अपनी salary को लेकर क्योंकि जो हमें पढ़ाया जाता और यहां पर उसी वजह से हमारी salary कम होती जा रही है skill workers यहां पर बहुत कम है इसका reason यह भी है कि जो हमारा syllabus है वो outdated हो चुका है काफी पुराना syllabus हो चुका है और जो industry है वो काफी तेजी से grow कर रही है तो यहां पर हमें update रखना होगा pharmacy industry को लेकर हमें skills के उपर काम करना होग यह बात मैं बिल्कुल सच नहीं मानता अब इस बात के लिए मैं कुछ नहीं कहने वाला मैं आपको अपने ही पॉल दिखा देता हूं इस channel के उपर मैंने एक पॉल क्रेट कर रहा था जिसमें काफी सारे बच्चों के votes आए और जायतार बच्चों ने vote कर रहा है कि वह अपन यहां पर scope कहां है तो awareness की problem है ऐसा नहीं है कि यहां पर jobs available ही नहीं है गवर्मेंट सेक्टर के अंदर भी jobs available है प्राइवेट सेक्टर के अंदर भी jobs available है मैंने काफी तरी वीडियो बनाई है इस channel के उपर से मैंने discuss कर रहा है scope of pharmacy को एक पूरी-पूरी playlist है उसे मैंने यही बता सर्च करनी होगी काफी पढ़ना होगा अपने syllabus से हटकर इन चीजों को भी देखना होगा फिस्थ पॉइंट जो की important है ब्सक्राइब काफी सारे बच्चे यह courses करके industry के अंदर काम कर रहे हैं आई टी वाले काम कर रहे हैं बीए वाले काम कर रहे हैं ब्सक्राइब करके काम क कर रहे हैं उनका benefit सिर्फ financial benefit है वह इन students को इन graduates को जिनने ब्सक्राइब कर रहे हैं इन्हें कम salary के उपर appoint करते हैं ताकि वह फार्म डी या फिर भी फार्म को पॉइंट ना करें क्योंकि हमारी salary expectation ज्यादा होगी उन बच्चों से तो उनसे वह वही काम करवा लेते हैं जो हम क करवाते हैं और यहां पर हमारी pharmacist के employment है वह इससे कम हो रही है तो इस point से तुम्हें agree करता हूं यहां पर लेकिन majority case के अंदर नहीं है काफी कम industries हैं जिसमें देखा गया है लेकिन एक इतना serious issue नहीं है कि इसके उपर हमें बात करने चाहिए इसके उपर हमको step लें यह काफी क लेकिन अगर आप एक educated आपके बास skills है तो बिलकुल आपको अच्छी salary के उपर job जरूर मिलेगी last point जिसे मैं discuss करना चाहता हूं इस वीडियो में यहां पर यह फार्मसिश बात करते हैं government support के बारे में फार्मडी students को फार्मडी graduates को यहां पर कोई government support नहीं मिल रहा अब इसके बारे में बात करूं इससे पहले आप यह वीडियो देखें only traders so we have to work on the patient counselling and also take a charge for patient counselling already mentioned in the PPA 2015 you can take a charge against the patient counselling even we give the proposal we give the proposal to the government of India for PharmD students if they can practice as like a doctor for primary treatment and give the some restricted prescription rights so government of India agreed on it on on that and within a short period they will release the gadget so it is very great achievement of Pharmacy Council of India because many PharmD students many PharmD students are not getting proper work and other jobs for their PharmD studies अब जैसा कि आपने इस वीडियो में सुना कि यहां पर जो PCI के president है Montu Patel उन्होंने the government of India के साथ बात करी है और government ने कुछ चीज़ों को लेकर agree भी किया है लेकिन अभी तक उसके ओपर implementation नहीं हुआ तो यहां पर बात जरूर हो रही पीसे अपना काम कर रहा है लेकिन government को यहां पर implementation में time लग रहा है और अगर आप मेरा personal opinion पूछते तो मुझे नहीं लगता है in a near future यहां पर इस चीज़ को लेकर काम होगा as a pharmacist as a PharmD graduate आप prescribe कर पाऊगे medicines को लेकिन यह सिर्फ एक case के अंदर हम देख सकते हैं अगर case होता है कि आपको rural areas के अंदर काम करना है क्योंकि जो doctors हैं जो MBBS doctors हैं वो जातर prefer नहीं करते रूरल areas को वो urban areas के अंदर ही medicines का काम कर रहे हैं तो rural areas के अंदर अगर doctors की कमी होती है और वहां पर उन्हें वो seats fulfill करनी है तो वहां पर PharmD graduates काम आ सकते हैं लेकिन अभी कुछ सालों के अंदर मुझे नहीं लगता यह चीज भी possible होगी लेकिन पांच साल बात दस साल बात हो सकता है कि यह opportunity of PharmD graduates को मिले PharmD अभी भी एक कोई favorite course नहीं है students के बीच इसके बीच में काफी तरी confusion है इस course को लेकर काफी doubts है बच्चों के मन में काफी डर भी है लेकिन मैं आपको यहाँ पर assure करना चाहता हूँ कुछ ऐसी jobs है जो PharmD ही कर सकती है कुछ ऐसी posts है जहाँ पर आप बी फार्म के बाद नहीं जा सकते है आपको PharmD करनी होगी उनके बारे मैं आपको पता होना चीए कुछ चीज़े मैं आपको यहाँ पर इस वीडियो में share करता क्लिनिकल फार्मसीट के अगर आपको पोस्ट यह तो PharmD eligible है भी फार्म नहीं है रेजिटेंसी प्रोग्राम करने के लिए minimum requirement फार्म डी की है अगर आप R&D डिपार्टमेंट की बात करो किसी भी इंडस्ट्री के अंदर तो वहाँ पर MFarm graduates और PharmD graduates सी available होते है क्लिनिकल रिज अगर मैं इंडिया के छोड़ कर दूसरे कंट्री की बात करता हूं तो कई कंट्री के अंदर फार्म डी एक minimum eligibility ऐजिस्टेड फार्मसीट बनने के लिए अमेरिका उसके अंदर number one country आती है तो यह course पूरा black नहीं है और पूरा white नहीं है हमें दोनों sides को समझना होगा और हमें जानना होगा कि हमारे लिए क्या सही है और क्या गलत हर profession के अंदर कुछ positive side होती है कुछ negative side होती है तो हमें अपने according देखना होगा कि हम क्या positive side पे काम कर पाएंगे क्या हम इस course के through अपने career के अंदर grow कर पाएंगे या फिर नहीं हमें सीरफ दो ही चीज़े करनी है अपनी skills के उपर काम करना है और update रखना है इस industry के बारे में इस industry में क्या latest हो रहा है क्या technology use हो रही है उसके बारे में हमें समझना होगा जानते रहना होगा और इ सब्सक्राइब कर लेकर और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लिजी क्योंकि ऐसी ऊसम्प कॉंटेंट इस चैनल के उपर आता रहेगा तब तक के लिए धन्यवाद झाल